जब ऑप्शन ट्रेडिंग में नए नए ट्रेडर्स आते हैं तो उनको लाखों करोड़ों के स्क्रीनशॉट दिखाए जाते हैं। यूट्यूब पे काफ़ी सारे फैंसी ऑप्शन ट्रेडिंग के वीडियोस पड़े हुए हैं। इससे ऐसा लग जाता है कि यार ऑप्शन ट्रेडिंग तो बहुत ईजी है, मैं पैसा कमा लूँगा। बट जब आप दो तीन साल ऑप्शन ट्रेडिंग में अपनी जर्नी स्टार्ट करते हो, काफ़ी सारी ठोकरें खाते हो, तब आपको पता चलता है कि यार ऑप्शन ट्रेडिंग की रियलिटी क्या है। नो डाउट ऑप्शन ट्रेडिंग में से अगर आप ऑप्शन बायर हो या ऑप्शन हेज कर रहे हो, पैसा बनाने वाले बना लेते हैं, जिनको लॉस होता है उसके पीछे काफ़ी सारे रीज़न होते हैं। बट जो एक सही बंदा है उसका टाइम वेस्ट ना हो, उसको काफ़ी सारा पहले ही पता चल जाए। तो इसलिए मैंने एक ये eye opening video option traders के लिए बनाया है, जिसमें छः या सात पॉइंट में मैं ये डिस्कस करूंगा कि आपको ऑप्शन ट्रेडिंग में ध्यान क्या रखना है, ताकि आपको जो ठोकरें खानी है वो तो आप खाओगे ही, बट आपकी जर्नी में ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो और आप गलत एक्सपेक्टेशन या तो गलत चक्करों में ना पड़ जाओ। तो इसलिए ये वीडियो एक Eye Opening Video है। If you are a new option trader, आपके लिए ये मस्ट वॉचिंग वीडियो है। लैपटॉप में मैंने कुछ पॉइंट नोट किए कर लिए हैं ताकि मैं भूल ना जाऊं। Let's start. Point number one ये है कि option buying is a high risk high reward activity. देखो, काफ़ी बार ये ट्रेंड क्या हुआ है अभी कि भाई लोग इंट्राडे इक्विटी में करते थे, वो ऑप्शंस में आ गए, या तो नए ट्रेडर आते हैं वो बोल रहे हैं आजकल कॉल पुट चल रहा है, मैं ऑप्शन ट्रेडिंग में आ जाता हूँ। बट काफ़ी सारे लोगों के पास कैपिटल कम है तो वो लोग चूज क्या करते हैं, ऑप्शन बाइंग। यहाँ तक भी कोई गलती नहीं है, बट उनको ऐसे सपने दिखाए जाते हैं या तो वो ऐसे लोगों को फॉलो करने लगते हैं कि जहाँ पे बताया जाता है कि ऑप्शन बाइंग बहुत ईजी है और उसमें बस चालीस रुपये का प्रीमियम चार सौ कैसे होता है वही आपको देखना है। तो ये पूरे चक्रव्यूह बहुत गलत होता है। ऑप्शन बाइंग अगर मैथमेटिकली और टेक्निकल देखा जाए तो एक high risk high reward activity है, उसमें रिस्क बहुत ज़्यादा है। उसमें जो आपके लॉस शुरू होना चालू होंगे तो रिकवर करने में बहुत टाइम लगने वाला है। और ऑप्शन बाइंग में तभी पैसा बनेगा कि जब आपका डायरेक्शन, आपका प्रिडिक्शन सही हो, वरना आपके हाथ में बाजी नहीं है। कंपेयर टू ऑप्शन सेलर जो हेज हेजिंग करते हैं, उनके पास प्रोबेबिलिटी 66% से ज़्यादा होती है, हमारे पास कम होती है ऑप्शन बाइंग में। तो ये ध्यान रखना है कि ऑप्शन बाइंग एक high risk high reward activity है, लो रिस्क और हाई रिवॉर्ड वाली एक्टिविटी नहीं है। ये सबसे पहली चीज़, इसको समझने में काफ़ी लोगों को महीने या तो सालों लग जाते हैं। ठीक है। Point number two, option hedging is a slow long term wealth building activity. Option hedging है वो एक वेल्थ बिल्डिंग एक्टिविटी है जहां पे स्लो वेल्थ बनती है। लोगों को हेजिंग में भी ऐसी एक्सपेक्टेशन है कि उनको बहुत पैसा कमा लेना है। जब एक प्रोफेशनल सुलझा हुआ अच्छा ट्रेडर आपके सामने बैठता है और वो बोलता है मैं ऑप्शन हेजिंग करता हूं, तो उसका रिटर्न आप देखना कि मंथली वो बोलेगा मैं टू परसेंट कमा रहा हूँ, टू पॉइंट फाइव परसेंट कमा रहा हूँ, या तो कोई कोई मंथ अच्छा चल गया मैं थ्री परसेंट बना रहा हूँ। समझ आ रहा है? मतलब साल का बाईस, पच्चीस, तीस परसेंट की मैं बात कर रहा हूँ, जो कि बहुत ज़्यादा रिटर्न है।
मल्टी मिलियनर ट्रेडर होते हैं वो भी इतना नहीं कमा पाते हैं। अगर आपको कंपाउंड इंटरेस्ट का फॉर्मूला पता, पता है, आपको कंपाउंड रिटर्न कैसे काम करता है, वेल्थ लाइफ में कैसे जनरेट होती है, तो वेल्थ के रिटर्न यही होते हैं, वो 300% नहीं होते। मेरी अभी एक नए ऑप्शन ट्रेडर से बात हो रही थी कि जिनके पास अच्छी कैपिटल है वो हेजिंग स्टार्ट करना चाहते थे, तो उनको हेजिंग का बेसिक नॉलेज भी सब कुछ पता है, ऐसा नहीं कि भाई ये zero in the stock market, पर उनकी एक्सपेक्टेशन ये है कि यार मैं 10 लाख डालूंगा तो मुझे 40 लाख मिल जाने चाहिए, यार मैं 25 लाख डालूंगा तो मेरे 1 करोड़ हो जाने चाहिए, और वो भी बहुत कम समय में। तो ये बताता है कि हमें stock market क्या है पता नहीं है, हमें ऑप्शन ट्रेडिंग क्या है पता नहीं है, हमें हेजिंग क्या है पता नहीं है। इससे कंपेयर्ड में जो लोग मंथली 2% टारगेट करेंगे ना, वो लोग इन लोगों से आगे निकल जाएंगे, वो शायद करोड़ों अब्जों बना लेंगे, पर ये बंदा कुछ नहीं बना पाएगा। तो जब हम ऑप्शन हेजिंग में आते हैं तो हमें समझना पड़ेगा कि ये एक slow long term wealth building activity है, उससे ज़्यादा यहाँ पे कुछ हो नहीं सकता। अगर आप ऑप्शन हेजिंग में आके स्पेक्यूलेशन के और बहुत फास्ट वेल्थ के सपने देख रहे हो तो वो भी पॉसिबल नहीं होगा। ये जो ऑप्शन हेजिंग के बारे में रियलिटी है वो भी काफ़ी लोग बता नहीं रहे। There are many YouTube channels जो ऑप्शन हेजिंग के बारे में पता नहीं 500 हज़ार स्ट्रेटेजीज पोस्ट कर देती है, इसमें नो लॉस होगा, इसमें इतना रिटर्न मिल जाएगा, इसमें वीकली 10% मिल जाएगा। सोचो वीकली जिसको 10% मिलता है, मंथली कितना मिला, ईयरली कितना मिला, क्या ये टेक्निकल मैथमेटिकली इतना रिटर्न पॉसिबल है? तो जब आप बैठे होते हो गूगल में और यूट्यूब पे तो ऐसी स्ट्रेटेजीज के पीछे मत भागो, ये कब आपको ब-, बहुत बड़ा ड्रॉ डाउन आपके अकाउंट में डाल देगी आपको पता भी नहीं चलेगा। So we have to understand option buying is a high risk high reward activity and option hedging is a slow long term wealth building activity. Point number 3, entry is more important than stop loss. इसके बारे में मैंने सेपरेट वीडियो भी बनाया है और मैं बार बार ये पॉइंट आपको बताता रहूंगा। अगर आप ऑप्शन बाइंग कर रहे हो तो आपको मास्टरी बनानी है एंट्री में rather than stop loss. Stop loss is a very common stock market rule, right? इसके बारे में ज्यादा बताने की जरूरत नहीं है। बट ऑप्शन बाइंग में आपको ये चीज समझने में सालों लग जाएंगे, जो मैं एक स्टेटमेंट बता रहा हूं कि जितना आप एंट्री पे मास्टरी हासिल करोगे ना, उतना आपको स्टॉप लॉस के बारे में सोचना जरूरी नहीं है। ये लिख लेना, ये सालों के एक्सपीरियंस को मैं एक स्टेटमेंट में समराइज कर रहा हूं। उसी तरह से point number 4, adjustments are more important than strategy. ये ऑप्शन हेजिंग वालों के लिए है। ऑप्शन हेजिंग में कितनी स्ट्रैटेजीज अवेलेबल है। ब्रोकर का अकाउंट खोलो, ब्रोकर रेडीमेड आज का स्ट्रैटेजी दे देता है और उसके परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन भी दे देता है कि भाई आपको स्ट्रेडल डालनी है, आपको रेशियोज डालना है, आपको स्प्रेड डालनी है, आयरन फ्लाई, आयरन कॉन्डर, आपको सब कुछ वो रेडीमेड देता है। आयरन फ्लाई में भी 50 पॉसिबिलिटीज आपको दे देता है। तो अब वो मामला गया कि आपको ज़्यादा सोचने की ज़रूरत है, बट इसका मतलब ये नहीं है कि आपकी स्ट्रगल खत्म हो गई।
स्ट्रैटेजी से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एडजस्टमेंट में। स्ट्रैटेजीज कितनी अवेलेबल है, आपकी पूरी ज़िंदगी चली जाएगी उतनी स्ट्रैटेजीज अवेलेबल है। एडजस्टमेंट कौन सिखाएगा, एडजस्टमेंट कैसे सीखोगे? और एडजस्टमेंट में भी यह है कि रटा रटा ज्ञान आप ले लोगे तो लाइव मार्केट में जो इश्यूज आते हैं वो आप हैंडल नहीं कर पाओगे। अगेन एक पॉइंट क्या था, अगर आप ऑप्शन बाइंग कर रहे हो तो एंट्री में महारत हासिल करनी है, हेजिंग में महारत हासिल करनी है, एडजस्टमेंट में, ये भी आपको सीखने में बहुत टाइम लगा जाएगा। पॉइंट नंबर फाइव, बड़ा लॉस रिकवर करने में महीनों लग जाएंगे, ड्रॉ डाउन आएगा। हर एक ट्रेडर के लाइफ में ड्रॉ डाउन आता है, और जब आपको पहली बार ड्रॉ डाउन आएगा ना, वो ऐसे टाइम पे आएगा कि जहाँ पे आपने एक्सपेक्ट नहीं किया था, और उसका ही नाम है ड्रॉ डाउन। मार्केट भी अच्छा चल रहा होगा, चीज़ें भी अच्छी चल रही होगी, और अचानक ड्रॉ डाउन आपकी लाइफ में आया जाएगा, बड़ा लॉस जिसको बोलते हैं trading की दुनिया में, अगर सिंपल तरीके से बात करूँ तो। और वो लॉस को हैंडल करने के लिए आप में इमोशनल करेज चाहिए होगा। टेक्निकली तो आप में नॉलेज होगा, या तो आप नॉलेज फाइंड कर लोगे, अपने आप को सिखा लोगे, अपने आप को ट्रेन कर लोगे, पर उसमें से बाहर निकल के बाउंस बैक करना वो एक बहुत बड़ी बात है। जो बंदा ये साइकिल कंप्लीट कर पाता है ना, वो बंदा stock market में टिक जाता है। ये खास ध्यान रखना। पॉइंट नंबर सिक्स, अच्छी मूव ज़्यादातर मिस ही होगी। देखो, मैंने तो मेरी लाइफ में यही सीखा है और काफ़ी सारे ट्रेडर्स को भी दिखता हूँ, जो अच्छी मूव होती है ना, कई बार हम वो मिस ही करते हैं हमेशा, और इसके पीछे रिग्रेट मत करो। जितना आप रिग्रेट करोगे ना, उतना इमोशनली आप दूसरे ट्रेड में ध्यान नहीं दे पाओगे। आपको जब मूव शुरू होती है ना, तो काफ़ी टाइम पता नहीं होता कि ये मूव इतनी अच्छी जाने वाली है। All you can do is कि आपके पास कोई सिस्टम हो, कोई स्ट्रेटेजी हो, अगर आपको बोल रहा हो कि इसमें ट्रेड लेना हो तो ले लो, प्रॉफिट बुक करना हो तो कर लो। इससे ज़्यादा अगर आप stock market में सोचोगे ना, हर मूव के पीछे भागोगे, या तो हर मूव के साथ इमोशनली अटैच होगे, या तो हर ऐसी मूव जिसको आप मिस कर रहे हो उसको आप रिग्रेट करोगे, तो भी आप stock market में टिक नहीं सकते। क्यों? क्योंकि जो मूव मिस कर दी उसका पेन हुआ, इसलिए आप ज़्यादा ट्रेड लेने की कोशिश करोगे, पर वो मूव दूसरी बार आपके हाथ में आएगी नहीं। सो ये सब होगा, एक्सेप्ट कर लो कि अच्छी मूव मिस होने वाली है, it's okay. Last point बताने जा रहा हूँ, मार्केट उन ट्रेडर को ही पैसा कमाने देगा जो ट्रेडर डिजर्व करता है ऑप्शन trading में। अब आप बोलोगे कि ये तो बहुत थियोरेटिकली स्टेटमेंट हो गया, डिजर्व करता है मतलब क्या, क्या मैं डिजर्व नहीं करता? नहीं, मैं उसको थोड़ा एक स्टेप आगे जाके समझाता हूँ। Stock market ओपन है, हर कोई आ सकता है। आप दस हज़ार लेके भी आओ, पचास हज़ार लेके भी आओ, पाँच लाख लेके भी आओ, पचास लाख लेके भी आओ, पाँच करोड़ लेके भी आओ, stock market आपको, आपको ना नहीं बोल रहा है, कोई आपको ना नहीं बोल रहा है। इसीलिए यहाँ पे जो बंदा पैसा कमा पाता है ना, time to time, year after year, जो बंदा डिजर्व करता है ना, तभी उसको stock market देती है।
डिजर्व करना मतलब वो बंदे को कंटिन्यूसली एक लर्निंग मशीन बनना पड़ेगा, वो बंदे को अपना ईगो साइड में रखना पड़ेगा, वो बंदे के पास सिस्टम होनी चाहिए, वो बंदा एक इमोशनल ट्रेडर नहीं हो सकता। जहां पे लॉस दिख रहा है वहां पे लॉस बुक करना है, रॉन्ग एक्सपेक्टेशन के साथ stock market में नहीं जाना है और stock market के सामने उसको सही तरीके से जैसा है वैसा अप्रोच करना है। ये सब जब चीज़ें आती है ना तो बंदा एक डिजर्विंग कैंडिडेट बन जाता है stock market के लिए। इसको बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में मैं बोलूँ तो ऐसा बोला जाता है कि भाई उसने अपने आप को stock market के लिए ढाल दिया है, उसके अनुकूल बना लिया है, राइट। कई बार जब हम नए नए stock market में आते हैं हमारे पास कई सारी रॉन्ग एक्सपेक्टेशन होती है, ईगो होता है, हम ये प्रूव कर देंगे वो प्रूव कर देंगे, कुछ नहीं होता। इसलिए यहाँ पे डिग्री से ज़्यादा आप कौन हो, आप पैसों को कैसे हैंडल करते हो, आप प्रॉफिट के टाइम कैसे हो, आप लॉस के टाइम कैसे हो, ये सब आपकी पर्सनालिटी और माइंडसेट पे डिपेंड करता है और ऐसे बंदे सर्वाइव करते हैं। सो ऑप्शन trading में आओ, most welcome to option trading. मेरे ये छः या सात पॉइंट आप समझ लो, अभी शायद नए हो तो ना समझ पाओ, पर धीरे धीरे लाइफ में आप इस पॉइंट से एग्री करना स्टार्ट कर दोगे। जहाँ पे ऑप्शन trading में कोई भी क्वेश्चन है, बाइंग साइड, हेजिंग साइड, आप मेरे साथ WhatsApp में कनेक्ट रह सकते हो। Paisa To Banega कि एप्लीकेशन भी डाउनलोड कर लेना, बहुत इंपॉर्टेंट इंसाइट्स मिलेगी जो आपको बड़े बड़े लॉस से बचाएगा और आपको सही ट्रैक पे लाएगी। Thank you, thank you very much. मिलते रहेंगे अच्छे अच्छे वीडियो में, तब तक के लिए wish you lots of love and happiness. See you soon. दोस्तों, अगर आप एक ऐसे ट्रेडर हो जिसको TIPS और SHORTCUTS नहीं चाहिए, बट आप सीरियसली stock market में आगे बढ़ना चाहते हो, अपने और अपने फैमिली के लिए इनकम अर्न करना चाहते हो, तो आपके लिए एक बहुत ही अच्छी गुड न्यूज़ है। मैंने स्टार्ट किया हुआ है बैंक निफ्टी वर्कशॉप और काफ़ी सारे trading सिस्टम्स। ये दोनों की थीम है MENTORSHIP, क्योंकि मैं मानता हूं कि stock market में सफलता हासिल करने के लिए आपके पास कोई मेंटर होना चाहिए जो आपको सही राह दिखा सके, आपका हाथ पकड़ सके, तो आपकी काफ़ी सारी जर्नी इजी भी हो जाएगी, बड़े-बड़े खड्डों में से भी बच जाओगे, अच्छी तरह से trading भी करोगे और लाइफ में आगे भी बढ़ सकोगे। तो अगर आपका थोड़ा सा लॉन्ग टर्म व्यू पॉइंट है तो आप Paisa To Banega कि एप्लीकेशन आज ही डाउनलोड कर लो। वो एप्लीकेशन में आपको बैंक निफ्टी वर्कशॉप मिल जाएगा। वो उन ट्रेडर्स के लिए है जिनको आगे जाके बैंक निफ्टी में महारत हासिल करनी है। दूसरा कि ऑप्शन बाइंग सिस्टम मिल जाएगी, इंट्राडे सिस्टम मिल जाएगी, स्विंग trading सिस्टम मिल जाएगी, इन्वेस्टमेंट सिस्टम मिल जाएगी और हेजिंग सिस्टम मिल जाएगी। ये सिस्टम्स में स्ट्रेटेजीज के साथ साथ माइंडसेट पे कैसे वर्क करना है, रिस्क मैनेजमेंट कैसे करना है, ये 360 डिग्री सॉल्यूशन In terms of mentorship theme मैंने दिया हुआ है ताकि बंदा पीछे ना हटे, बंदे को शॉर्टकट ना मिले। और साथ तो साथ मेरे साथ आप Telegram और WhatsApp में भी क्वेरीज और डाउट के लिए कनेक्ट रह सकते हो, ताकि कोई भी बंदे को एक सही राह मिले और सही तरीके से वो बंदा आगे आए। अगर आपका फोकस ये है तो आप Paisa To Banega के साथ जुड़ सकते हो, क्योंकि मुझे भी ऐसे ट्रेडर के साथ जुड़ना अच्छा लगता है कि जिनमें पेशेंस है, जो सही तरीके से पैसा कमाना चाहता है और वो खुद बिलीव करता है कि नहीं उसको stock market में मेंटर या कोच की ज़रूरत है। Paisa To Banega की एप्लीकेशन की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी, ना मिले तो आप मुझे WhatsApp भी कर सकते हो, मैं आपको वो लिंक दे दूंगा। See you soon.